बेज़ुबानों को जब वो ज़ुबान देता है, पढ़ने को फिर वो कुरान देता है, बख्शिश पे आता है जब उम्मत के गुनाहों को, तोहफ़े में वो गुनहगारों को रमज़ान देता है। जन्नत का एक दरवाज़ा सिर्फ़ रोज़ेदारों के लिए मखसूस होगा, इससे रोज़ेदारों के सिवा कोई और नहीं गुज़रेगा। रमज़ान में शयातीन कैद कर दिए जाते हैं ताकि हमें ये मालूम हो सके कि हमारे अच्छे और बुरे अमाल करने में हमारा अपना और शैतान का कितना हाथ है। जब रमज़ान का महीना आता है तो रहमत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। सहरी में बरकत। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, सहरी खाओ क्योंकि सहरी खाने में बरकत है। यकीनन अल्लाह और उसके फ़रिश्ते सहरी खाने वालों पर दुरूद भेजते हैं। फ़रमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रोज़ादार के मुँह की बू अल्लाह के नज़दीक मुश्क की खुशबू से बेहतर है। रहमत का अशरा शुरू। या रब्बुल आलमीन हम सब पर रहम फ़रमा, आमीन। रमज़ान की अहमियत। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से रिवायत है कि उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फ़रमाते हुए सुना कि जन्नत को RAMZANUL MUBARAK के लिए खुशबुओं की धुनी दी जाती है और शुरू साल से आखिर तक उसे आरास्ता किया जाता है। जब रमज़ान की पहली रात होती है, अर्श के नीचे से एक हवा चलती है जिसका नाम मुशीरा है। इसके झोंकों से जन्नत के दरख्तों के पत्ते और दरवाज़ों के हल्के बजने लगते हैं। जन्नत के दरवाज़े हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। और जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम को हुक्म होता है कि सरकश शयातीन को कैद करके गले में तौक डाल दिया डालकर फेंक दे फेंक दो ताकि उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों को ख़राब ना करे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि अल्लाह ताला ने एक मुनादी करने वाले को हुक्म देते हैं कि तीन मरतबा ये आवाज़ दे, है कोई मांगने वाला जिसको मैं अता करूँ, है कोई तौबा करने वाला जिसकी मैं तौबा कबूल करूँ, है कोई मग़फ़िरत चाहने वाला कि जिसकी मग़फ़िरत करूँ। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान की अहमियत वाज़ेह करते हुए फ़रमाते हैं कि अगर बंदों को मालूम हो, होता है कि रमज़ान क्या है तो मेरी उम्मत तमन्ना करती कि काश पूरा साल रमज़ान ही हो। खौफ़ खुदा देखना है तो मुसलमान का देख, जो रोज़े में वज़ू का पानी मुंह में लेकर भी पीता नहीं है। या अल्लाह, तुझे आने वाले इस RAMZANUL MUBARAK की रहमतों का वास्ता हमारे घरों में खुशहाली पैदा कर दे और ये बाबरकत महीना खैर व आफ़ियत के साथ नसीब फ़रमा, आमीन। रमज़ान की बाबरकत साअतों में कोशिश करें कि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए और हमें बख्श, आमीन सुम्मा आमीन।